तो हेलो गाइस, तो कैसे हो आप सब? तो I hope आप सब बढ़िया ही होंगे। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे second sectional examination question paper के बारे में। सब्जेक्ट हमने लिया है pharmacology सेकंड और सेमेस्टर हमारा क्या है, फिफ्थ है। और जो question paper है ये थर्टी मार्क्स का होता है। इसके अंदर हमारे पास तीन सेक्शन होते हैं, सेक्शन ए बी सी, और तीनों सेक्शन अपने पास टेन टेन मार्क्स के होते हैं। तो हम पहले बात कर लेते हैं सेक्शन ए के बारे में। तो इसमें हमारे पास टोटल फाइव क्वेश्चन होते हैं जो कि हमारे टू नंबर के होते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है राइट अबाउट इंडोमिथासिन। तो आपने बताना है इंडोमिथासिन के बारे में। ये क्या होते हैं, अपने इंडोल एसिडिक एसिड के डेरिवेटिव होते हैं। ये अपने एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग्स होते हैं जिसको हम ओरली इंटेक करते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या है, difference between acute and chronic gout. Gout क्या होता है गाइस, इसमें क्या होता है, जो अपना जॉइंट्स के बीच में ना जो अपना यूरिक एसिड की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे क्या होता है, पेन होता है, इन्फ्लामेशन होता है, उस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, गाउट बोलते हैं। और आपने डिफरेंस बताना है एक्यूट गाउट और क्रोनिक गाउट के बीच में। एक्यूट गाउट कौन से होते हैं, जो गाइस अपने शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए होते हैं, जैसे अपने कुछ मिनट के लिए होते हैं, कुछ घंटे के लिए होते हैं। बट जो अपने क्रोनिक गाउट होते हैं एक लॉन्ग टाइम पीरियड के लिए भी हो सकते हैं, जैसे अपना वीकली के लिए हो सकते हैं, मंथली के लिए भी हो सकते हैं, ठीक है। ये डिपेंड करता है पेशेंट की कंडीशन के ऊपर। और थर्ड क्वेश्चन है what is histamine. Histamine क्या होता है, एक लोकल हार्मोन होता है जो कि रिलीज कैसे होता है, जब एंटीजन और एंटीबॉडी आपस में रिएक्ट करती है। क्या करती है, जब एंटीबॉडी और एंटीजन आपस में रिएक्ट करती है, देन क्या होता है, जो अपना हिस्टामिन है रिलीज होता है। रिलीज कहाँ पे होता है, on the surface of mast cell, ठीक है। ये डेफिनेशन आप लिख सकते हो। और फोर्थ क्वेश्चन क्या है, क्लासीफाई करना है नसेड्स। नसेड्स क्या होते हैं, non steroidal anti inflammatory drugs. इसको क्या करना है, क्लासीफाई करने है। आपने क्लासिफिकेशन दो नंबर के अकॉर्डिंग यहाँ पर लिख देनी है। और फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, define vitamin D. Vitamin D क्या होते हैं गाइस, एक तरह के अपने एसेंशियल विटामिन्स होते हैं जो रेगुलेट करते हैं कैल्शियम को, फॉस्फोरस को हमारी बॉडी में। इनका मेन रोल क्या होता है, जो अपने बोन होते हैं ना, उसको एक तरह का हम बोल सकते हैं प्रॉपर जो शेप है मेंटेन करके रखते हैं, ठीक है। तो देन हम बात करते हैं सेक्शन बी के बारे में। तो सेक्शन बी में हमारे पास तीन क्वेश्चन होते हैं, इसमें से हमें दो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं जो कि हमारे फाइव नंबर के होते हैं। तो सिक्स क्वेश्चन क्या है, write a short note on insulin. Insulin के बारे में आपने बताना है। इंसुलिन क्या होता है, अपना एक हार्मोन होता है जो कि पेनक्रिया के द्वारा रिलीज होता है, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग आपने बताना है फाइव नंबर के अकॉर्डिंग। इसके बाद नेक्स्ट है seventh question, tell about salicylate. Salicylates में अपने पास ड्रग आते हैं एस्प्रिन, आपने बताना है एस्प्रिन के बारे में। विद इट्स मैकेनिज्म, कई तो अपना मैकेनिज्म तो काफ़ी मेन ही होते हैं अपना pharmacology में, ठीक है। pharmacology में मैकेनिज्म के बिना कोई काम ही नहीं चलेगा। एट्थ क्वेश्चन क्या है, एक्सप्लेन प्रोस्टाग्लैंडिन। प्रोस्टाग्लैंडिन क्या होते हैं इसके बारे में आपने बताना है डिटेल में फाइव नंबर के अकॉर्डिंग। और उसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं सेक्शन सी के बारे में। तो सेक्शन सी में हमारे पास दो क्वेश्चन होते हैं, दो क्वेश्चन में से हमें एक ही क्वेश्चन अटैम्प्ट करना होता है जो कि हमारा दस नंबर का होता है। नाइन्थ क्वेश्चन क्या है, explain about rheumatoid arthritis in detail. Rheumatoid arthritis क्या होता है, एक तरह की अपनी गठिया होती है, इसके बारे में अपने बताना है दस नंबर के अकॉर्डिंग। और 10th क्वेश्चन क्या है, write and note on oral hypoglycaemic agent. तो हाइपो, हाइपो से क्या समझते हो, डिक्रीज, जो डिक्रीज हो रहा है। और ग्लाइसीमिक मतलब जो अपनी ग्लूकोज लेवल है अपने ब्लड के अंदर उसकी मात्रा घट गई है, उसकी मात्रा को मतलब मेंटेन करने के लिए जो हम ड्रग यूज़ करते हैं उसको हम बोलते हैं ओरल हाइपोग्लाइसीमिक एजेंट। इसको आपने बताना है दस नंबर के अकॉर्डिंग, ठीक है। बाकी गाइस जो question paper आपने सॉल्व कर लेना है, जो अपने फाइनल एग्जाम होते हैं उससे पहले आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो गाइस जो इसके नोट्स हैं आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे इस सब्जेक्ट के यूनिट वाइज। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।